आज मैं आप सभी को ये स्वेटर डिजाइन बताने वाली हूँ, जो कि मैंने तीन कलर के ऊन में बनाया है और इसे आप किसी भी स्वेटर के डिज़ाइन में अप्लाई कर सकते हैं। आप इसे कॉलर में बना लें, सिंगल पीस करके मैंने ये फ्लावर बताया है आपको बनाने के लिए। तो फिर चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आप सभी के सामने एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही आसान स्वेटर डिजाइन लेकर के आई हूँ। ये आप इस कहीं पे भी अप्लाई कर सकती हैं। तो इस तरीके से बॉर्डर मैंने उल्टा ही बिन लिया है। आप चाहें तो बॉर्डर बनाने के बाद इसे अप्लाई कर लें या फिर आप कहीं पे भी इसे अप्लाई कर सकती हैं। तो यहाँ पे मैंने वाइट कलर के बॉर्डर बनाए हैं और अलग कलर के मैंने यहाँ पे पर्पल कलर के ऊन से जो है इसका पूरा स्वेटर बनाऊंगी। तो इस तरीके से इस कलर के ऊन को मैं यहाँ पे ऐड करके ये पूरी लाइन जो है इस तरीके से सीधी बीन लूँगी। इस तरीके से ये पूरी लाइन मैंने सीधा बीन लिया है। अब रॉन्ग साइड से देखिए सभी को हम पूरी लाइन जो है उल्टा बीन लेंगे और इसी प्रोसेस से दो सिलाई जो है हम प्लेन ही बीनेंगे। इस तरीके से ही प्लेन ही बीन लेंगे। सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने काफ़ी चौड़ाई इस प्लेन से ही बीन लिया है। अब जो है इसमें हम पैटर्न ऐड करेंगे तो ये छः घर का हम गैपिंग देंगे। देखिए इस तरीके से एक घर को स्किप करेंगे और छः घर हम इसी कलर के ऊन से बीन लेंगे। तीन, चार, पाँच और एक ये छः। अब मैं यहाँ पे सातवें घर में जो है अलग कलर के ऊन का इस्तेमाल करूँगी और यहाँ पे इसको हम मैं बनाऊँगी। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से आप इसको इसमें जोड़ दें धागे में। उसके बाद इस वाले लाइन में जो है यहाँ पे हम नीचे लेकर के जाएंगे। एक लाइन को छोड़ करके यहाँ से हम इसे येलो कलर का जो ऊन है उसका हम फंदा निकालेंगे ऐसे, और ये बीच वाले घर पे इसको चढ़ा करके और इसको ऐसे उतार देंगे, ऐसे कर देंगे। उसके बाद फिर हम यहाँ पे इसे प्लेन ही बीन लेंगे पर्पल कलर के ऊन से। जो यहाँ पे हमने बेस बनाया है वो हम इसका बेस जो है ऐसे ही बीनेंगे।
जिसको जितना आपको आप इस डिजाइन का गैपिंग देना है उसके अनुसार से आपको बनाना है। तो ये चार हो गया, पाँच, छः, सात और एक ये आठ। आठ घर का मैं यहाँ पे गैपिंग दे रही हूँ। फिर वापस से हम यहाँ पे सिलाई को इन करेंगे और एक सिंपल सा ही येलो कलर के ऊन से ऐसे फंदे निकाल करके इसके ऊपर से चढ़ा करके मैं ऐसे हमें बीनना है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको बीनना है। फिर वापस हमें आठ घर का गैप करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और एक है आठ। आठ आठ घर का मैं यहाँ पे अंतर रख रही हूँ डिजाइन में। देखिए फिर वापस से हम उसमें भी इस तरीके से ही करेंगे, सिंपल से फंदे निकालेंगे और इसके ऊपर से लाके इसको छोड़ देंगे और इसे सीधा बीन लेंगे। ये फर्स्ट रो डिजाइन का हम इस तरीके से ही कंप्लीट करेंगे। तीन, चार, पाँच, छ, सात और एक ही आठ। इस तरीके से बनाएंगे। कुछ इस तरीके से बीन लेने के बाद अब हम रॉन्ग साइड से सभी को फंदों को उल्टा बीनेंगे इस तरीके से। और ये येलो वाले फन धागे को भी हम लेकर के आएंगे इधर, तो इसको हम सिंपल ऐसे फंदे फंसाएंगे और यहाँ पे बीनेंगे ऐसे। और इस धागे को अपनी ओर फिर से वापस से हमें इसे लेकर के आना है, तो ये सिंपल से हमने ऐसे ही रखना है और इसको ऐसे बीनना है, तो ये धागे जो है वापस से हमारे पास आ जाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तीन इसी तरीके के बनाए हैं। जैसे कि यहाँ पे सिंगल था, एक हमने ये बनाए थे, उसके जस्ट उससे पहले ही एक घर में वापस से हम इस वाले घर में ही जो उसमें हमने बनाए थे उसी में सिलाई को ऐसे इन करेंगे और एक और पत्ती जो है इसको हम ऐसे करके साधारण से निकालेंगे और इसके ऊपर से हम ला करके ऐसे पर्पल कलर के ऊन से दोनों को एक साथ लेकर के बीन देंगे। तो देखिए इस तरीके से हो जाएंगे। वापस से हमें ये बीच वाले जो फंदे हैं इसमें हमें इस सिलाई को इन करने हैं और ये येलो कलर को बीनना है इसके ऊपर रख करके, और ये सीधा बीन देंगे पर्पल कलर के ऊन से ऐसे। देखिए और वापस से फिर हम यहाँ पे इस वाले फंदे में ही हमें इस घर को इन करना है और डबल फंदे करते हुए इसको हमें निकाल लेंगे, थोड़ा सीधा कर लेंगे फंदे को और इसके ऊपर से ला करके ऐसे दो घर को एक घर करेंगे। तो ये फंदे जो हमने बनाए हैं ये बढ़े भी नहीं हैं और घटे भी नहीं हैं। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे मैंने बनाया है। फिर वापस से हम इस तीनों में भी इसी तरीके से सेम टू सेम बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, एक और मैं बना करके आपको दिखा देती हूँ। ये, ये जो हमने बनाए हैं उससे पहले वाले लाइन में, मगर इसमें को सिलाई को हमें इस लाइन में ही इन करेंगे ऐसे, और ये डबल फंदे फंसाएंगे और ये धागे निकालेंगे ऐसे सिंपल से, और इसके ऊपर से ला के इसको चढ़ा देंगे और ये दो घर को, दो फंदों को जो है ऐसे सीधा ही बीनेंगे और वापस से हम इस वाले फंदे में इन करेंगे सिलाई को और फंदे निकालेंगे। इसको हम वापस से बीच वाले फंदे में चढ़ा करके ऐसे बीन लेंगे और एक और हमें बनाना है तो इस यहाँ पे हमें फंदे को लगा करके ऐसे निकाल के और सिम साधारण से हमें ऐसे पर्पल कलर के ऊन से इसको बीन लेना है ऐसे। देखिए फिर इस तरीके से हमको यहाँ पे बनाना है। सो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि हमने यहाँ पे तीन वाला बनाए थे, तीन घर, उस तरीके से यहाँ पे पांच घर भी बनाए हैं। तो उसी तरीके से हमें वापस से पांच घर यहाँ पे बनाना है। मैं बता देती हूँ कैसे। ये देखिए तीन घर हमने बनाए थे, तो उसी में हमें इस तरीके से सिलाई को इन करना है, थोड़ा अंदर करके एक घर पहले, और फिर जिस कलर का भी आप ये वाला पैटर्न बनाना चाहती हैं उस कलर के ऊन से ऐसे लें, निकालें और इसके ऊपर से ला करके और दो घर के एक घर कर देंगे इस तरीके से।
देखिए, और इस वाले घर में वापस से हम यहाँ पे सिलाई को डालेंगे और येलो कलर के ऊन को निकालेंगे इसके ऊपर से चढ़ा करके, और सिंपल इसे हम ऐसे बीनेंगे। फिर वापस से हम यहाँ पे करेंगे इस तरीके से ऐसे। फिर इसको भी हम देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बना लेंगे और एक इधर से साइड से हम इसमें बनाएंगे और इसको एक घर हम इधर लेकर के आकर दो घर का एक घर करेंगे इस तरीके से। देखिए तो ये पांच फंदे जो हैं यहाँ पे येलो कलर के बन चुके हैं। देखिए ये तीन, पहले एक बनाया हमने, फिर तीन और ये अब ये पांच। तो इस तरीके से मैं इसे भी कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ये पूरी पैटर्न जो है इस तरीके से नज़र आ रही है। देखिए ये ऐसे भी बहुत ही खूबसूरत ये पैटर्न है, आप इस तरीके से भी आप स्वेटर में बना सकती हैं। अब इसके ऊपर में जो है एक लाइन में सीधा बीन लूँगी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक लाइन मैंने सिंपल ही बीन करके रख लिया है। अब जो है यहाँ पे एक घर पहले ही हम यहाँ से यहाँ तक बीनेंगे, इस वाले लाइन को हम नहीं बीनेंगे और यहाँ से इस पैटर्न को स्टार्ट करके यहाँ तक लेकर के आएंगे, मतलब इस वाले लाइन के दो घर पहले। देखिए पहले यहाँ तक हम सीधा बीन लेंगे, तीन घर बीन लिए। अब जो है हम इस वाले इस वाले घर को छोड़ के इसमें इस सिलाई को इन करेंगे ऐसे, और ये वाइट वाले कलर के ऊन से हम डबल फंदे यहाँ पे फंसा करके ऐसे निकालेंगे। देखिए निकाल लिए, थोड़ा सा खींच के लंबा कर लेंगे। इस सिलाई के अकॉर्डिंग एक लाइन हमने जो ज़्यादा बनाया है इस वजह से ही। उसके बाद फिर हम यहाँ पे एक फंदा ऐसे फंसा लेंगे और वापस से हम उसी होल में इस सिलाई को इन करेंगे और ये ऐसे निकालेंगे। देखिए ये इस तरह हो गया। फिर एक धागा और हम लपेटेंगे यहाँ पे, फिर उसी में हम होल में इस सिलाई को इन करेंगे और सिंपल से फंदे निकालेंगे। इसको निकाल करके और उसके बाद फिर जो है इसके पीछे से हम इसे सभी को एक घटा देंगे। फिर धागा अपनी ओर करेंगे और इसे हम इस वाले घर के साथ में जो है ऐसे पर्पल कलर के ऊन से इसको हम बीन लेंगे। कुछ इस तरीके से नजर आएगा। अब जो है इसको हम यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक ही छः, छः वाले घर को भी बीच में हम यहाँ पे बीन लेंगे और वापस से हम इस सिलाई को जो है पाँच ही हम बीनते हैं और इस वाले सिलाई को यहाँ पे इस एक पैटर्न छोड़ के दूसरे पैटर्न में इसे इन करेंगे ऐसे और वाइट कलर के ऊन को हम फिर से वापस से हम फंदे बनाते हुए इसे निकालेंगे। डबल फंदे देखने के बनाने के बाद ये आराम से निकल आएंगे। और फिर से हमें यहाँ पे एक एक्स्ट्रा फंदे बन लगाने हैं और उसी होल में वापस से इस सिलाई को इन करना है। डबल फंदे करके हमें वापस से लाना है। इस तरीके से थोड़ा सा इसे लूज कर लेंगे। वापस से एक और हम फंदे यहाँ पे बनाएंगे और उसी होल में इन करके डबल फंदे करके और ऐसे निकालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से निकाल लेंगे और फिर बैक साइड से यहाँ पे हमें पांचों फंदों को एक फंदा कर देना है इस तरीके से। फिर धागा अपनी ओर कर लेंगे और ये और एक और जो होता है, है उसे हम ये पर्पल कलर के ऊन से सीधा ऐसे बीन लेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे।
अब हम इसको ये बीच में छोड़ देंगे और नेक्स्ट हमें नेक्स्ट फ्लावर बनाने के लिए देखिए दो घर बीच में बचेगा, इसको हम बीन लेंगे और वापस से हम यहाँ पे सिलाई को इन करेंगे और वाइट कलर के ऊन को इन करके ऐसे फंदे निकालेंगे। फिर एक सिंपल से फंदे फंसाएंगे, फिर वापस से हम इसमें ही इस फंदे को ऐसे निकालेंगे, एक और फंदे हम फंसाएंगे और ऐसे निकालेंगे। फिर बैक साइड से पांचों फंदों को उल्टा बीन देंगे, एक कर देंगे और इसको फिर वापस से हम दो घर को, ये देखिए एक्स्ट्रा ये फंदे हो गए। तो अब हमें इसको यहीं पे दो फंदों को एक फंदा कर देंगे पर्पल कलर के ऊन से, तो ये फिर वापस से घट के एक फंदा बचेगा। तो ये कुछ इस तरीके से बनेगा। फिर बीच में जो है पर्पल उसे हम बीन लेंगे, पांच घर, दो तीन चार और एक ही पाँच, पांच घर बीन लिए। फिर वापस से इसी पैटर्न को रिपीट करेंगे। सो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से मैंने ये पूरे डिजाइन को बनाया है। ये कुछ इस तरीके से नज़र ये आ रहे हैं। ये बहुत ही प्रिटी डिजाइन है। अब एक इस तरीके के बबल को जो है डिजाइन यहाँ पे बीच में भी मैं बनाऊंगी। तो ये एक लाइन फिर वापस से हमने यहाँ से उल्टा बीन करके, अ, ले आए हैं सीधी की ओर। अब जो है ये पर्पल कलर के ऊन से यहाँ से बीनेंगे और ये पांच जो हमने बीच में घर को गैपिंग रखा था, ये जो बीच वाला घर है यहाँ पे हम लेकर के आएंगे इस तरीके से। और ये बीच वाला सेंटर वाला घर है उसमें हम यहाँ पे इस वाले घर होल में इस सिलाई को इन करेंगे और येलो वाइट कलर के ऊन से जो है मैं यहाँ पे बना रही हूँ। आप चाहे तो अपने मनपसंद ऊन से भी बना सकती हैं, येलो कलर का भी ऊन इस यहाँ पे ऐड कर सकती हैं। तो प्रोसेस सेम रहेगा, एक फंदे निकालेंगे, एक न, यहाँ पे डबल फंदे फंसाएंगे और एक और यहाँ पे निकाल लेंगे इस तरीके से सिंपल सिंपल सा। फिर वापस से हम एक और यहाँ पे धागे को लपेटेंगे और उसी होल में वापस से हम इस तरीके से फंदे निकालेंगे। यहाँ पे हमने तीन बार किया था तो एक, एक बार हम और यहाँ पे एक्स्ट्रा कर लेंगे।
इस तरीके के देखिए फंदों को हम निकाल के थोड़ा सा लूज कर लेंगे और इसे बैक साइड से जो है सभी फंदों को इस तरीके से वाइट कलर के ऊन से नहीं, हम अब यहाँ पे पर्पल कलर के ऊन का इस्तेमाल करके एक फंदा यहाँ पे कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, एक फंदा कर देंगे और इसे हम वापस से बीनेंगे, थोड़ा सा टाइट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बीच में जो बनाए हैं यहाँ पे भी हमें सेम टू सेम इस जो सेंटर वाले फंदे हैं इसमें हमें बनाना है। तो उसके लिए फिर वापस से हमें इसमें सिलाई को इन करना है और ये वाइट कलर के ऊन को इस तरीके से फंदे निकालेंगे, फिर एक यहाँ पे और फंदे निकालेंगे लपेट के एक बार वापस से हमें उसी होल में इस तरीके से ये एक्स्ट्रा फंदे हो जाते हैं डिजाइन के लिए। तो देखिए इस तरीके से थोड़ा सा ऊन को लूज करके एक बराबर रखेंगे एक बार और इस तरीके से करके और बैक साइड से आप इसे सभी को एक साथ ही घटा देना है। यहाँ पे मैं वाइट कलर का ही ऊन का इस्तेमाल करके घटा देती हूँ और फिर उसे फ्रंट में लाके इस तरीके से एक ये वाइट एक प्लस ये पर्पल दोनों को हम एक कर देंगे तो ये घर बढ़ेगा नहीं, इस तरीके से बन जाएगा। और फिर वाइट वाले को थोड़ा खींच दीजिए तो ये खूबसूरत सा ये पैटर्न बन जाएगा। मैं इसी तरीके से यहाँ पे और सब में कंप्लीट कर लेती हूँ बना करके। तो फ्रेंड्स देखिए ये मैंने कंप्लीट कर लिया है। ये बहुत ही खूबसूरत सा स्वेटर डिजाइन है। आप इसे बॉर्डर में अप्लाई करें या फिर पूरे स्वेटर में बना लें। ये बहुत ही आसान है बनाना। सो अगर आपको हमारे वीडियो को पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर लें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video. Thank you.